हेलो वेलकम दोस्तों, Aaiye Gyan Badaye देख रहे हैं आप, मैं रवि कुमार एक बार फिर से नए वीडियो में हाजिर हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्या 10th करने के बाद neet की coaching करनी चाहिए या नहीं। दोस्तों यदि आपके मन में ये प्रश्न है तो दोस्तों इस वीडियो को आप पूरा देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि ये neet का जो एग्जाम है ये क्या है। दोस्तों जैसा आपको पता है कि जो neet का एग्जाम है ये doctor बनने के लिए होता है। अब दोस्तों आप ये सोच के देखिए, जब आप neet का एग्जाम देने के लिए तैयारी कर रहे हैं तो फिर उस समय क्या-क्या चैलेंजेस आने वाले हैं, किन-किन चीज़ों का आपको सामना करना पड़ेगा। दोस्तों अगर आप ये सारी चीज़ें समझ लेते हैं और आप neet ki taiyari करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर फिर आप क्या पूरी तरीके से सफल हो सकते हैं। और दोस्तों अगर आपने सारी चीज़ों को नहीं समझा और आप ऐसे ही तैयारी करने में लग गए तो दोस्तों कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आपके सामने आती जाएंगी। दोस्तों neet ki taiyari करने से पहले आपको समझना पड़ेगा कि neet एग्जाम का जो कट ऑफ है वो क्या जाता है। दोस्तों एटलीस्ट आपको ये पता होना चाहिए कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं वो आते हैं और साथ ही साथ कितना कट ऑफ जाता है। दोस्तों कट ऑफ का मतलब होता है कि कितने मिनिमम नंबर चाहिए एग्जाम को पास करने के लिए। दोस्तों जब आपको ये पता होगा कि इतने नंबर हमें कम से कम पास करने के लिए, तो दोस्तों उसके मुताबिक जब आप अपनी तैयारी करेंगे तो दोस्तों वहाँ से जो आपके रिजल्ट हैं वो पॉजिटिव आएंगे। और दोस्तों यदि आप ऐसी तैयारी करने शुरू कर देंगे कि नंबर मेरे आ जाएंगे, तो दोस्तों आपको यही नहीं पता है कि आपका टारगेट क्या है, आपको कितने नंबर लाने हैं, तो दोस्तों आप किसके अनुसार तैयारी करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है कि आपको कट ऑफ पता करना ही चाहिए, क्या कट ऑफ है। अब दोस्तों सेकंड पॉइंट में हम बात करेंगे कि ज़्यादातर लोग क्या करते हैं, तैयारी में लग तो जाते हैं लेकिन दोस्तों उनको सिलेबस के बारे में आइडिया नहीं होता है कि क्या सिलेबस है एग्जाम का। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि आप neet का एग्जाम दे रहे हो तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए neet में क्या-क्या सिलेबस है, फिजिक्स में क्या आने वाला है, केमिस्ट्री में क्या आने वाला है, बायो में क्या आने वाला है। तो दोस्तों इसका जो सिलेबस है उसको आप डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा लीजिए, उसको रख लीजिए और दोस्तों आप उस सिलेबस के अनुरूप सारे टॉपिक्स को कवर करें। अब दोस्तों तीसरे पॉइंट में हम बात करेंगे, कुछ लोग क्या करते हैं तैयारी अपनी इच्छा से करते हैं और कुछ लोग पेरेंट्स के प्रेशर में करते हैं। दोस्तों यदि आप इस एग्जाम की तैयारी अपनी इच्छा से करेंगे और अपनी इच्छा अनुसार तैयारी करेंगे तो दोस्तों वहाँ से एग्ज़ाम क्रैक करने के चांसेस बनेंगे। और दोस्तों अगर आप इसलिए तैयारी कर रहे हैं कि आपने के माँ बाप ने आपको इस तैयारी में लगा दिया है कि नहीं तुमको doctor ही बनना है, तो दोस्तों अगर आप इस तरीके से तैयारी करेंगे तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपका सिलेक्शन क्या नहीं हो पाएगा। क्योंकि दोस्तों जब तक आपकी मन से इच्छा नहीं होगी तो दोस्तों आप उस चीज़ को सही तरीके से पढ़ेंगे नहीं, और दोस्तों जब तक सही तरीके से नहीं पढ़ेंगे तब तक neet जैसे एग्जाम में सिलेक्शन नहीं होता है। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में कितना ज़्यादा कंपटीशन है, कितने बच्चे पेपर को पढ़ते हैं और दोस्तों पेपर भरने के बाद कितने लोग पास होते हैं और दोस्तों कितने लोग doctor बनते हैं। दोस्तों ये सब चीज़ें आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जब तक आप ये सब चीज़ें नहीं समझेंगे तब तक आपको यही पता नहीं चल पाएगा कि एग्ज़ाम वास्तव में क्या है और इस एग्ज़ाम से आप क्या बनने वाले हो।
तो दोस्तों जब आप इन सब चीज़ों को जानेंगे, समझेंगे और दोस्तों उसके बाद अपनी तैयारी को करेंगे तो दोस्तों काफ़ी अच्छे पॉजिटिव रिजल्ट्स आएंगे। लेकिन दोस्तों आजकल मैंने क्या देखा है, कोचिंग करने के लिए लाखों की संख्या में बच्चे जाते हैं हर साल, चाहे कोटा हो, कानपुर हो, दिल्ली हो, हर जगह बच्चे जाते हैं। लेकिन दोस्तों तैयारी करते समय सब लोग क्या करते हैं, सिलेबस पे जुड़ देते हैं। ये सिलेबस है, ये सिलेबस है, ये पढ़ो, वो पढ़ो, इसकी क्लास, उसकी क्लास, एक्स्ट्रा क्लास, दुनिया भर की क्लासें लगा देते हैं। आप दोस्तों दुनिया भर की क्लासेस में देखिए क्या होता है, बच्चा पढ़े पढ़े परेशान है, इन सर का नोट्स है, उन सर का नोट्स है, दिन भर पढ़े जा रहा है, रात भर पढ़े जा रहा है, और दोस्तों ये करते करते कहीं ना कहीं सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है। दोस्तों क्यों सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है, इन चीज़ को समझेंगे। दोस्तों आप ये सोच के देखिए कि जब आपने 10th का एग्ज़ाम पास किया था तो क्या उस समय बहुत सारे टीचर थे क्या? ये टीचर, वो टीचर, इसका टीचर, उसका टीचर, क्या था ऐसा? तो दोस्तों आपको खुद ही आंसर मिलेगा कि लिमिटेड बुक्स थी और लिमिटेड टीचर से हम पढ़ते थे। तो दोस्तों वही काम आपको नीट में करना है। आपको जब ये neet ki taiyari कर रहे हो तो उस समय लिमिटेड बुक रखिए। लिमिटेड बुक का मतलब है, जैसे मान लीजिए आप फिजिक्स पढ़ रहे हो तो फिजिक्स सब्जेक्ट की जो बुक होनी चाहिए आपके पास एक होनी चाहिए। ये नहीं कि इस टीचर ने बताया भैया ये बुक ले लो तो आपने ये बुक ले ली, दूसरे आपके दोस्त ने बता दी कि ये बुक बहुत अच्छी है, इसको ले लिया, फिर आपने आपके घर वालों ने बता दिया भैया ये बुक ले लो, ये बहुत अच्छी है, तो आपने ये बुक ले ली। दोस्तों जब आप इस तरीके से एक सब्जेक्ट की तीन तीन चार चार बुक ले लोगे तो दोस्तों कहीं ना कहीं आप अपने सिलेक्शन से दूर होते जाओगे। दोस्तों कोई भी बुक हो, लगभग सभी बुक में एक जैसा मैटर दिया होता है, लेकिन आपको जहाँ से सबसे अच्छा लगे, आपको मान लीजिए चार लोगों ने बुक बताया, अब इन चारों बुक को आप देखिए, देखने में कोई बुराई नहीं है, इन चारों बुक को आप देखिए और देखने के बाद आप ये सोचिए इन चारों बुक में से कौन सी बुक सबसे बढ़िया है। जो बुक आपको सबसे बढ़िया लगे उस बुक को पकड़ो, बाकी तीन को साइड में डालो और अपनी तैयारी में लग जाओ। अब दोस्तों कभी-कभी क्या होता है, जैसे मान लीजिए हमको दो बुक समझ में आ रही हैं चार में से, तो दोस्तों आप दो बुक को रख लें। अब आप क्या करें, जैसे मान लीजिए आपने थर्मो केमिस्ट्री पढ़ा, मान लीजिए केमिस्ट्री अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आपने मान लीजिए थर्मो केमिस्ट्री पढ़ा, तो दोस्तों आप क्या करें, थर्मो केमिस्ट्री पहले एक बुक से पढ़ लें। अब दोस्तों उस टॉपिक को आप दूसरी बुक से ना पढ़ें, क्योंकि दोस्तों जब आप एक टॉपिक को दो दो बुक से पढ़ोगे तो फिर हर बुक में कुछ ना कुछ चीज़ें अलग-अलग दी होती हैं, तो फिर आपका क्या है प्रॉब्लम आपको होगी और दोस्तों टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाएगा। और दोस्तों यदि आपको एग्ज़ाम जल्दी निकालना है, समय के रहते निकालना है, तो दोस्तों आपको सही तरीके से सही स्ट्रेटजी के साथ पढ़ना होगा। और दोस्तों लाखों की संख्या में बच्चे हैं जो यही गलतियां करते हैं, सब्जेक्ट एक है, बुक तमाम है, उनको पढ़ना शुरू करते हैं। वो कहते हैं भैया इस बुक से ज़्यादा पेपर फंसता है, दूसरा बच्चा कहता है इस बुक से ज़्यादा फंसता है, तीसरा बच्चा कहता है इस बुक से ज़्यादा पढ़ता है, टीचर कहता है इस बुक से ज़्यादा पढ़ता है। तो दोस्तों जब ये फंसता के चक्कर में बच्चा फंस जाता है, तो दोस्तों आपको बस ये पता होना चाहिए कि आपको कॉन्सेप्ट पता करने हैं और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको करनी करनी है दोस्तों, आपको अपनी तैयारी करते रहना है और साथ में जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर होते हैं ओरिजिनल, क्या बोल रहा हूँ मैं, ओरिजिनल जो क्वेश्चन पेपर होते हैं नीट एग्जाम के, उन ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर को आपको हर संडे लगाते रहना है। आपको ये टारगेट बनाना है कि मुझे हर संडे एक क्वेश्चन पेपर करना ही करना है। तो दोस्तों जब आपका साल आपको पता है 365 दिनों का होता है, तो दोस्तों 52 वीक आपके मिलेंगे, तो दोस्तों आपके 52 सेट हो जाएंगे। और दोस्तों आपको केवल ज़्यादा से ज़्यादा प्रीवियस छः सालों के क्वेश्चन पेपर करिए, इससे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर इन्हीं प्रीवियस छः सालों के क्वेश्चन पेपर को आप क्या करें, बार बार रिपीट करें, रिपीट पे रिपीट करें। और दोस्तों जब आप ऐसा करेंगे तो दोस्तों डेफिनेट सी बात है कि कहीं ना कहीं जो आपकी जो प्रिपरेशन है वो बहुत अच्छे लेवल पे आ जाएगी और दोस्तों सिलेक्शन के काफ़ी ज़्यादा चांसेस बनेंगे। तो दोस्तों तैयारी करना एक अलग बात है और सिलेक्शन लेना अलग बात है। हमको बहुत ज़्यादा ज्ञानी नहीं बनना है, हमको अपने एग्जाम को निकालना है। और दोस्तों ये बात ध्यान रखेंगे, कई लोग क्या करते हैं, जैसे मान लीजिए किसी ने मैथ की शॉर्ट ट्रिक बताई मान लीजिए, अब लोग क्या करते हैं मैथ की शॉर्ट ट्रिक में फंस गए। किसी ने मान लो जो फिजिक्स की कोई शॉर्ट ट्रिक बता दी, वो शॉर्ट ट्रिक्स पे फॉलो कर रहे हैं। तो दोस्तों ये बात ध्यान रखनी है, क्या वो जो शॉर्ट ट्रिक आप सीख रहे हो क्या वो एग्जाम तक वास्तव में टिक सकती है कि नहीं। अगर दोस्तों आपको लगता है कि टिक सकती है तो ये आप उस शॉर्ट ट्रिक को अपनाएं, अदरवाइज शॉर्ट ट्रिक को हटा के आप एग्जाम की सही तरीके से तैयारी करें। क्योंकि दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में जो टाइम है वो काफ़ी सफिशिएंट होता है और आप आराम से पेपर को कर सकते हैं। बस आपको प्रिपरेशन जो है वो अपनी सही तरीके से करनी है। दोस्तों अगर आप प्रिपरेशन सही तरीके से करेंगे तो डेफिनेट सी बात है कि आपका एग्जाम ज़रूर क्लियर होगा। और दोस्तों एक जो सबसे ज़रूरी बात जो लोग ज़्यादातर गलतियाँ किया करते हैं वो होता है जब 10th के बाद तैयारी में लगते हैं तो लोग क्या करते हैं, अपना जो बोर्ड की तैयारी होता है क्लास 11 का और क्लास 12th का, उस पर बिल्कुल ध्यान नहीं देते हैं। लोग क्या करते हैं, भैया नीट में पैसा लगाए कोचिंग करने का तो नीट को पढ़ेंगे बहुत ज़्यादा, कहीं माँ बाप ये ना कहें भैया तुम अपने पैसा डुबा दिया मेरा। तो लोग क्या करते हैं, बच्चे क्या करते हैं, नीट में उनको दिखता है कि माँ बाप ने इतनी फीस बढ़ी है मोटी, तो नीट की तैयारी में लग जाते हैं। और कहीं ना कहीं काफ़ी बच्चे ऐसे देखे गए हैं जो एलेवेंथ में फ़ेल हो जाते हैं। जब दोस्तों एलेवेंथ में फ़ेल हो जाते हैं तो कहीं ना कहीं खुद को अफसोस होता है इस चीज़ का कि हम एक डॉक्टर बनने जा रहे थे और हम क्लास एलेवेंथ में ही फंस गए। तो दोस्तों दोनों चीज़ों को जब तक आप बैलेंस करके नहीं चलोगे, एलेवेंथ को और अपना नीट की प्रिपरेशन को, तब तक आपका काम नहीं चलेगा। अगर आप एलेवेंथ में लटक गए तो आप नीट का एग्जाम देने से पहले ही रुक गए। तो दोस्तों कहीं ना कहीं आपको इलेवेंथ ट्वेल्थ के साथ में नीट को बैलेंस बना के जब आप काम करोगे तो दोस्तों वहाँ से आपका जो एग्जाम है वो अच्छी तरीके से क्रैक हो जाएगा। और दोस्तों अगर आप सिर्फ ऐसी तैयारी करोगे कि आप बैलेंस नहीं बना रहे हो और सिर्फ ऐसे करते जा रहे हो तो दोस्तों मुझे लगता है कि फिर मज़ा नहीं आएगा उस चीज़ का। तो दोस्तों बैलेंस बना के करो आप काम, तो अच्छे से एग्जाम भी निकलेगा और ख़ुद को तैयारी करने में और भी मज़ा आएगा। और दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि जब कोई बच्चा फेल हो जाता है 11th में, तो दोस्तों उसका जो मनोबल होता है वो कहीं ना कहीं टूटने लगता है कि मैं 11th में फेल हो गया तो मैं कैसे neet ki taiyari करूँगा। तो दोस्तों मैं आपसे एक बात कहना चाहूँगा, अगर इन केस कभी आप फ्यूचर में किसी कारणवश फेल हो जाते हो, आपने कभी ये वीडियो नहीं देख पाए हो किसी कारणवश, तो दोस्तों इस वीडियो को आप देखिए, सारी चीज़ों को समझिए। और दोस्तों ये वीडियो आपको क्या मोटिवेट करने के लिए कि आप सारी चीज़ों को समझ के एक अच्छी जो तैयारी करने के लिए जो आपका टारगेट है doctor बनने का, वो टारगेट पूरा हो सके। और दोस्तों मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को प्लीज़ उन neet के एस्पिरेंट्स तक शेयर करें, वो उन बच्चों तक शेयर करें जो neet ki taiyari कर रहे हैं, जिससे कि उनको हेल्प मिल सके, उनको ये पता चल सके कि वास्तव में क्या-क्या वो प्रॉब्लम्स हैं जो आगे आ सकती हैं और कैसे तैयारी करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों मैंने ज़्यादातर पॉइंट्स को कवर करने की पूरी कोशिश किया है। यदि दोस्तों आपको लगता है कुछ आप पूछना चाहते हैं तो दोस्तों नीचे comment बॉक्स है, उसमें आप अपनी प्रॉब्लम को डालिए, उसका हम आपको बहुत ही जल्द रिप्लाई ज़रूर करेंगे और ज़रूर आपका हम उत्तर देने की पूरी कोशिश करेंगे। और दोस्तों अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ इस चैनल को नीचे आकर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं, जिससे कि जब भी हम नेक्स्ट वीडियो लाएं सबसे पहले आपको मिल जाए। और दोस्तों एक हमारा Facebook Page है, Aaiye Gyan Badaye Online Learning Videos। दोस्तों ये आप फेसबुक पर सर्च करें और दोस्तों या फिर आप क्या करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको Facebook Page का लिंक मिलेगा, उसको आप ज़रूर लाइक करें, क्योंकि हम आपके लिए ये जो वीडियोस हैं और जो आपके इंपॉर्टेंट अपडेट्स होते हैं, जो भी इन्फॉर्मेशन होती हैं, वो सारे हम Facebook Page पे भी लाते रहते हैं। तो इस Facebook Page को आप जरूर लाइक करें। और दोस्तों यदि कोई प्रॉब्लम है comment करके जरूर पूछिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया।